इंडोनेशिया मुस्लिम बहुल देश होने के बावजूद भी यहाँ हिंदू संस्कृति की झलक देखने को मिलती है और इसका उदाहरण है यहाँ पर रहने वाला ये मुस्लिम लड़का, जिसे लोग भगवान हनुमान का रूप मानते हैं। इस मुस्लिम बच्चे का नाम है मोहम्मद रेहान और ये चौदह साल का है। रेहान को देखने पर यह कुछ कुछ भगवान हनुमान की तरह लगता है और लोग इसकी पूजा भी करते हैं। रेहान की ऐसा दिखने के पीछे का कारण भी अजीब है। दरअसल रेहान वेयरवुल्फ नाम की एक जेनेटिक बीमारी से पीड़ित है। इस बीमारी में पीड़ित के चेहरे, गर्दन, पीठ और पैरों पर अधिक बाल उगाते हैं और शक्ल भी बदल जाती है। ऐसा नहीं है कि सभी लोग उन्हें पूछते हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो उसे देखकर मजाक भी उड़ाते हैं, लेकिन वह बुरा नहीं मानता और इसे अल्लाह की इच्छा बताता है। उसने मेडिकल ट्रीटमेंट लेने से भी इनकार कर दिया है। रेहान अपनी विधवा माँ और चार भाई बहनों के साथ मेनबुरुंग नाम के गांव में रहता है। रेहान का कहना है कि मुझे कोई परेशानी नहीं है। कई लोग हंसते हैं तो कई लोग मुझसे आशीर्वाद भी लेने आते हैं। दूसरे गांवों से भी लोग सिर्फ उसके दर्शन करने आते हैं। रेहान का कहना है कि लोगों को लगता है कि हमारे पास कोई स्पेशल पावर है।